प्राजाता के दोपा मराना थाइलेंड का है चड़िया उड़ती हुई और ये थाइलेंड के वारे में एक बात बड़ी खास है कि थाइलेंड में जो धम है वो उनका राज धम है वहां का जो शास्किय धम है वो बौध है और वैसे तो वहां सब तरह के लोग रहते हैं वहां के जितने भी लोग होते हैं खास्तों सी जेंट्स उनको लाइफ में एक वार कम से कम मंक यानि भिक्कू भिच्छू यानि की संथ या हम उसकी गेट में प्रिविस कर रहे हैं बनना पड़ता है वहां के जो भिक्कू या इस्टुडेंट या जो धम को चलाने वाले लोग हैं वो बड़े सब्भे तरीके से एक लाइन में अक्सर आपने देखा होगा बहुती अनुसासित तरीके से वो धम को चलाते हैं और वहां लाखों की संख्या में धम की संगायन यानि सभाय होती हैं और दुनिया में वो सबसे ज़्यादा दान देने के लिए जाने जाते हैं थाईलेंड को स्वन भूमी भी बोलते हैं और वहां बड़े रत्न पाए जाते हैं थाईलेंड तूरिजन तो आप सब जानते ही हैं थाई अपने अपने कमाल है ये अरियान से आए हुए लोग हैं जो थाईलेंड बुद्विहार में हैं और ये अब आप देखिए कि कैसे उद्विहार में अंदर चैन्टी चल लिए और ये जद्विहार में अंदर चैन्टी चल रिए उद्विहार मौना चुपा यां अंदर चैन्टी चल लिए आटीमिन जयोर को जो, ंञ उतैम नपकित मि कु काम, आगे मत मत भुपान आगं आगंगा, तर्फ्यानिवाद दोगोवानानवन्दोर प्रेमनोवानानवन्दोर सांद्योवानानवन्दोर यह थाइलेंड की कलाकृतियां है जो बड़ी वहां की प्रशलत कलाकृतियों में आती है यहां बॉद्ध गया के जहां से हम इस समय यह रिकॉर्डिंग कर रहे हैं बॉद्ध गया में सभी बुद्धिश कंट्री और जो नौन बुद्धिश कंट्री भी हैं उनके यहां मौनेश्टी यानि बुद्विहार, गौमपा, उनके धम के आले, उनकी धम की शालाएं, उनके धम के मंदिर, उनके धम के विहार, यहां बने हुए है, यह बड़े कमाल की जगह है, बड़ी शांत प्री जगह है, यहां इनकी खेती भी होती है, आप यहां देखेंगे कि यह अपना खाना खुदी उगाते हैं, उपर चिडियाओं का वास है, नेच्रल बातरबन हैं, ये देखिए, ये सब यहाँ खेती करते हैं, बड़ी महत करते हैं बिकुल लोग, बिकुल लोग कभी भी कान से जीनी चुडाते और फ्रीका नहीं खाते, वो हमेसा महत करके खाते हैं अगर किसी को धम उपदेश देंगे, तो ही दान लेंगे, अगर धन उपदेश नहीं देंगे, तो दान नहीं लेंगे, ये बुद्ध के समय से परंपरा चली आ रहे हैं, ये हम थाईलेंड की उद्ध बिहार में, आप बौध के आएं तो समय निकाल के आएं, यहां हर एक म पर आपने आप में बड़ी खूब शुरत है और ये देखिए ये थाई गौंपा यानि थाई मंदर का एक नमुना है यहां पर और यह यह बोधी भिहार का यानि जो बॉध गया में बोधी भिहार है उसका एक नमुना है मैं सुधीर राज शिंग थाई टेमपल बॉध गया भारत से धन्यवाद. भारत से धन्यवाद.